नमस्कार दोस्तों, ubiq tv देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत है। आज आईपीएल का अड़तालीसवां मैच हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला गया। ये शानदार मैच SUNRISE HYDERABAD और किंग्स इलेवन पंजाब के बीच था। पंजाब ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का निर्णय लिया। जवाब में उतरी हैदराबाद की टीम की शुरुआत डेविड वार्नर और वृद्धिमान साहा द्वारा की गई। शुरुआती दौर में इन दोनों दिग्गज बल्लेबाजों द्वारा स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाना शुरू किया गया, लेकिन सातवें ओवर की दूसरी गेंद पर साहा अट्ठाईस रन बनाकर मुरुगन अश्विन का शिकार हुए और प्रभ सिमरन सिंह को अपना कैच थमा बैठे। उसके बाद क्रीज पर उतरे मनीष पांडे ने डेविड वार्नर के साथ मिलकर स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाना शुरू किया और कई बेहतरीन शॉट खेलते हुए हैदराबाद के स्कोर को डेढ़ सौ रन तक पहुंचा दिया। रविचंद्र अश्विन द्वारा सोलहवें ओवर की तीसरी गेंद पर मनीष पांडे और आखिरी गेंद पर डेविड वार्नर को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया गया। मनीष पांडे ने पच्चीस गेंदों पर छत्तीस रन बनाए और वार्नर ने सात चौकों और दो छक्कों की मदद से इक्यासी रन की शानदार पारी खेली। केन विलियमसन चौदह और मोहम्मद नाबी बीस रन बनाकर मोहम्मद शमी का शिकार हुए। राशिद खान अर्शदीप सिंह द्वारा एक रन पर क्लीन बोल्ड कर दिए गए। विजय शंकर सात और अभिषेक शर्मा पाँच रन बनाकर नाबाद रहे। इसी के साथ ही हैदराबाद ने पंजाब के समक्ष जीत के लिए दो सौ तेरह रनों का लक्ष्य रखा। जवाब में उतरी पंजाब की टीम की शुरुआत काफ़ी धीमी दिखाई दी। तीसरे ओवर की पहली गेंद पर मनीष पांडे द्वारा बेहतरीन कैच पकड़ते हुए क्रिस गेल को केवल चार रन पर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया गया। मयंक अग्रवाल ने केएल राहुल के साथ मिलकर स्कोर को आगे बढ़ाना शुरू किया। नौवें ओवर की चौथी गेंद पर मयंक अग्रवाल भी सत्ताईस रन बनाकर राशिद खान का शिकार हो गए। जहां एक तरफ केएल राहुल बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए पंजाब के स्कोर को आगे बढ़ाते रहे, वहीं दूसरी ओर विकेटों के गिरने का सिलसिला ऐसे ही चलता रहा। ग्यारहवें ओवर की आखिरी गेंद पर निकोलस पूरन भी इक्कीस रन बनाते हुए खलील अहमद द्वारा वापस भेज दिए गए। तेरहवें ओवर में राशिद खान द्वारा डेविड मिलर को ग्यारह रन पर और रविचंद्र अश्विन को बिना खाता खोले ही पवेलियन का रास्ता दिखा दिया गया। केएल राहुल ने चार चौकों और पांच छक्कों की मदद से उनहत्तर रन की शानदार पारी खेली, लेकिन वो भी पंजाब को जीत दिलाने में नाकाम रहे और उन्नीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर अपना विकेट गंवा बैठे। खलील अहमद की गेंद पर केन विलियमसन द्वारा बेहतरीन कैच पकड़ते हुए उन्हें आउट कर दिया गया। सिमरन सिंह सोलह, रहमान शून्य रन बनाकर संदीप शर्मा का शिकार हुए। मुरुगन अश्विन और मोहम्मद शमी नाबाद एक एक रन ही बना सके और इसी के साथ हैदराबाद ने ये मैच पैंतालीस रनों से जीत लिया। डेविड वार्नर को उनकी बेहतरीन बल्लेबाजी के लिए मैन ऑफ the match घोषित किया गया। आईपीएल से जुड़ी जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें।